Hello my dear super learners, how are you all? I really hope कि आप सब एकदम फिट, फाइन और बढ़िया हो। Class 9 साइंस से हमने शुरू किया था Life Processes In Living Organisms, जिसमें आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 4। इसमें हम देखेंगे पेज नंबर 170 टू 175 पे आने वाली सारी चीजों के बारे में। इन फोटो से आपको पता चल ही गया होगा कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। ऑलरेडी इस चैनल पे ये सारे चैप्टर्स अपलोडेड है जो भी आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहे हैं। इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। My name is Shubham Jha, an EducatorByChoice, a memory coach and creative learner, and हाँ, तुम सबका प्यारा भाई। तुम्हारे भाई ने इन सारे चैप्टर्स के नोट्स इन, इस टेलीग्राम चैनल पे भी अपलोड कर दिया है, तो आप ये जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां से आप इन सारी चीजों को एक्सेस कर पाओगे। Let's move further. अभी हम लोग सबसे पहले आज पढ़ने वाले हैं control and coordination in humans. अगर मैं बात करूं control and coordination in humans की, तो ये हमारा बंटू है, ठीक है, थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं। तो बंटू फुटबॉल खेल रहा है। अब देखिए क्या लिखा है, different activities are taking place simultaneously and they needed to be coordinated effect, efficiently and effectively for the best result. इसका मतलब यह है कि जब बंटू फुटबॉल खेल रहा है तो बंटू का दिमाग चल रहा है, सेंसरी सिस्टम, ठीक है। बंटू को एहसास होता है जब बॉल लगता है तो बंटू आंखों से देख रहा है, आसपास की चीजों का स्मेल भी आ रहा होगा बंटू को, मतलब दिमाग चालू है, सोच रहा है और सेंसरी ऑर्गन्स सारे चालू है। इसके अलावा बंटू देख रहा है मतलब विजन, नर्वस सिस्टम भी चालू है, आंख से बॉल को देखता है, दिमाग में सोचता है, समझ रहे हो तुम। इसके अलावा बंटू दौड़ भी रहा है, चल भी रहा है, खेलते खेलते तो मूव कर रहा है, मतलब लोकोमेट्री सिस्टम भी चालू है, लोकोमोटरी सिस्टम भी चालू है, लोकोमोशन कर रहा है सिंपली। मतलब कि जब बंटू खेल रहा है तो बहुत सारी चीजें एक एक साथ चल रही हैं। अब इनके बीच में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का होना बहुत आवश्यक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मैं बात करूं कोऑर्डिनेशन इन ह्यूमन बींग्स, तो ये दो मैकेनिज्म से कंट्रोल होता है, control by two mechanism. Mechanism number एक है जो कि हम आज के लेक्चर में पढ़ेंगे, नर्वस कंट्रोल, और अगला जो छोटा सा एक मैकेनिज्म है जिसका नाम है केमिकल कंट्रोल, इसको हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हुए सबसे पहले बात करते हैं human nervous system consist of. Human nervous system जो होता है वो दो चीजों से बना होता है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है ब्रेन। ऐसा नहीं कि और भी चीजें नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट दो चीजों के बारे में बात कर रहा हूं, और दूसरा है तुम्हारा स्पाइनल कॉर्ड। इन दो चीजों का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है ह्यूमन नर्वस सिस्टम में। मूविंग फर्दर बच्चों, एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है जो ह्यूमन नर्वस सिस्टम के अंदर है, and that is the nerves. Can you see this? Nerves मतलब क्या होता है? ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, सभी चीजों को हम आज के लेक्चर में डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। भैया ये जो नर्वस सिस्टम हम पढ़ रहे हैं ह्यूमंस में, इस नर्वस सिस्टम का मतलब क्या होता है? तो nervous system is a system. Nervous system एक प्रकार का सिस्टम है that controls all the activities in the body. तुम्हारे बॉडी में जितनी भी एक्टिविटी है उसको ये कंट्रोल कर रहा है। भैया आपने तो पहले बताया था दो होता है, एक नर्वस सिस्टम, एक केमिकल कंट्रोल। जी हाँ, केमिकल कंट्रोल भी होता है और उसको हम बाद में पढ़ने वाले हैं। मूविंग फर्दर बच्चों, जो नर्वस सिस्टम है उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिसको हम शॉर्ट में सीएनएस भी बोलेंगे, ठीक है। फिर अगला जो है, जो आपको देख सा-, अ, जो आप देख सकते हो स्क्रीन पे, वो है, सॉरी मैं देख रहा था रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पीएनएस। भैया ये पेरिफेरल मतलब क्या होता है, थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। और autonomic nervous system ANS, please याद रखना, CNS, PNS, ANS, central nervous system, peripheral nervous system, autonomic nervous system. आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो होता है उसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड होता है। दो इंपॉर्टेंट चीजें इसमें, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। जो तुम्हारा सारा का सारा एक्टिविटी है, जो भी कंट्रोल से रिलेटेड जो भी एक्टिविटी है तुम्हारे ब्रेन का, तुम्हारे शरीर का, सिंपली वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की बात करूँ तो it is a network of nerves. कैसे डिफाइन करोगे तुम इसको? ये एक नेटवर्क है नर्व्स का, spread throughout the body, पूरी बॉडी में नर्व्स फैले हुए हैं, देख रहे हो तुम, connecting all the parts of the body to the central system. और ये जो भी नर्व्स फैले हुए हैं प्यारे लर्नर्स, वो सारे नर्व्स क्या कर रहे हैं, सारी चीजों को सेंट्रल नर्वस सिस्टम से कंट्रोल कर रहे हैं, मतलब कनेक्ट कर रहे हैं। मेरा सही वर्ड क्या होगा, कनेक्ट कर रहे हैं, कनेक्टिंग नॉट कंट्रोलिंग, ठीक है। अब देखो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में जो भी नर्व्स होते हैं प्रेजेंट होते हैं पेरीफेरी ऑफ द बॉडी। भैया ये जो वर्ड है पेरीफेरी, इसका मतलब क्या होता है? Away from the central, central से दूर, सेंटर से दूर, समझ गया पेरीफेरी का मतलब क्या हुआ। चलिए अगला बात करते हैं autonomic nervous system. Autonomic nervous system consist of autonomic nerves. Autonomic nervous system जो होता है वो तुम्हारे ऑटोनॉमिक नर्व्स से बना हुआ होता है। Nerves which are present in the involuntary organs, जैसे कि हार्ट। क्या तुम अपने दिल की धड़कनों को कंट्रोल कर सकते हो? जी नहीं। क्या तुम अपने पेट में पच रहे खाने को, डाइजेस्ट हो रहे खाने को कंट्रोल कर सकते हो? जवाब है जी नहीं। क्या तुम अपने लंग्स से ब्रीथिंग को कंट्रोल कर सकते हो? जवाब है जनाब बिल्कुल नहीं। तो ये सारे जो होते हैं वो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम से कंट्रोल होते हैं, और ये सारे जो भी चीजों को हम कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, जो भी मेरे विल के कंट्रोल में नहीं है, उसको इनवॉलेंट्री एक्शन कहा जाता है। तो यहाँ तक समझ में आ गया। तो भैया जिसको हम कंट्रोल करते हैं उसको क्या बोला जाता है? वॉलेंट्री एक्शंस। बच्चों एक इंपॉर्टेंट बात आज मैं स्टार्टिंग में शेयर कर रहा हूं, हम ऑलमोस्ट सिलेबस के अंत तक जा रहे हैं। प-, ये पंद्रहवां चैप्टर है, सोलह, सत्रह, अठारह, बहुत जल्दी चैप्टर सिलेबस खत्म हो जाने वाला है। पूरे फेब के अंदर तो सिलेबस खत्म कर दूँगा मैं, इट्स अ प्रॉमिस। फेब या मिड मार्च तक तो खत्म हो जाएगा। मैं जब पढ़ रहा था तो मुझे इस तरीके से सिखाने वाला कोई नहीं था, मुझे सपोर्ट करने वाला, हेल्प करने वाला, गाइडेंस देने वाला कोई नहीं था। बट मैं चाहता हूँ कि ऐसा आपके साथ ना हो। तो अगर तुम एक ऐसे विद्यार्थी हो जिसको लग रहा है कि हाँ मुझे थोड़े सपोर्ट की जरूरत है, अगर मुझे कोई बताएगा तो मेरा टेंथ स्टैंडर्ड बहुत अच्छा जाएगा, मेरा नाइन्थ स्टैंडर्ड बहुत अच्छा जाएगा, I need someone to guide me, then I am here for you. प्यारे बच्चों बहुत ही सिंपल सी बात है, एक Personal Mentorship Program लेकर के आया हूँ जिसके जो बेनिफिट्स है वो है कि आपके पास मेरा पर्सनल नंबर होगा, आप कभी भी मुझसे मुझ तक आ सकते हो और कोई भी क्वेरी पूछ सकते हो, नॉट रिलेटेड टू पढ़ाई, बाकी कुछ भी, ठीक है। डेडिकेटेड स्टडी प्लानर मिलेगा आपको कि अगर आप बोलोगे कि हाँ मुझे स्टडी प्लान बना के चाहिए तो I will make a study plan for you. साथ ही साथ आपको career guidance, one to one discussion, आपके प्रॉब्लम्स के ऊपर improvement report and much more बच्चों, और बहुत सारी चीजें यहाँ पे प्रॉमिस जैसे जो मैं कर रहा हूँ उससे बहुत ज्यादा डिलीवर करूंगा। इसका जो मैंने पैसा सोचा था वो मैंने सोचा था कि one ninety nine rupees per month, फिर मैंने कर दिया ninety nine rupees per month, फिर मैंने सोचा ये क्या मैं पैसे कमाने के लिए कर रहा हूं, तो जवाब था नहीं, तो मैंने किया ninety nine rupees for a year. अब तुम भी समझ गए होगे कि ये पैसे कमाने के लिए तो नहीं है। क्या ये सभी के लिए है? जी नहीं, कुछ लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर आप वो स्टूडेंट हो जिसको लगता है कि मुझे थोड़ी, अ, पर्सनल गाइडेंस, पर्सनल हेल्प और किसी एक ऐसे इंसान की जरूरत है जिसने खुद स्ट्रगल किया है, तो ये मेंटरशिप प्रोग्राम आपके लिए है, ये पैसों के लिए नहीं है। So you can join it. Discount code आपको WINNER है। साथ ही साथ आप पूरे एक साल में कभी भी मुझसे अपना रिफंड मांग सकते हो, मैं बिना कोई सवाल के आपको रिफंड कर दूंगा। आप बस रिफंड बोलोगे, मैं बोलूंगा ठीक है, आपकी बातें सुनूंगा, कुछ भी क्रॉस क्वेश्चन नहीं करूंगा और आपका पैसा आपको ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर मिल जाएगा। It's a promise. चलिए, तो यहां तक सारी चीजें अगर क्लियर है, बहुत अच्छे से समझ में आ गई हैं, तो इसको ज्वाइन कर लेना, link is in the description. और अब जो अब हम डिस्कस करने वाले हैं नर्व्स के बारे में। नर्व्स में स्पेशली हम डिस्कस करेंगे न्यूरॉन्स और न्यूरॉन्स का स्ट्रक्चर क्या है। Let's get started. प्यारे बच्चों, नर्व एक प्रकार का सबसे पहले टिश्यू होता है, ठीक है। टिश्यू जो होता है वो सेल से बने होते हैं। अब नर्व के अंदर जो सेल्स है उनका नाम है न्यूरॉन्स। न्यूरॉन्स क्या होता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Nerve tissue is composed of special cell called as neurons, और कुछ-कुछ न्यूरॉन्स जो डेवलप नहीं हो पाते पूरी तरीके से वो बन जाते हैं supportive cells for the neurons. मतलब न्यूरॉन्स को जो सपोर्ट करेगा, supportive cell, they are supportive cells, they are called as neuroglia. इसका कहा, इसको कहा जाता है न्यूरोग्लिया। अब अगर मैं न्यूरॉन्स को डिफाइन करने जाऊं तो neurons are specialized cells capable of creating and transmitting electrochemical impulses. तो इलेक्ट्रोकेमिकल इंपल्सेस मतलब केमिकल्स को लेके जाएगा बट इलेक्ट्रिकली, ठीक है। तो इलेक्ट्रोकेमिकल इंपल्सेस को ट्रांसमिट करने का जिसकी जिम्मेदारी होती है उसको न्यूरॉन्स कहा जाता है। न्यूरोग्लिया जो है वो सपोर्टिव सेल है। Neuroglia are supportive cell which assist the neurons in their function. जो न्यूरॉन्स को उनके फंक्शन में असिस्ट करता है, असिस्टेंस देता है। अच्छे से समझते हैं। अगर मैं आपको न्यूरॉन्स का स्ट्रक्चर समझाने जाऊं तो वो कुछ ऐसा होता है। एक सेंट्रल बॉडी होती है, <clears throat> यहां पे देख रहे हो, इसको बोला जाता है साइटॉन। यहां पे साइटोप्लाज्म होता है। अंदर में यहां पे एक सेंट्रल कंट्रोलिंग यूनिट है जिसको कहा जाता है न्यूक्लियस। हर एक सेल में न्यूक्लियस होता है। अब साइड, साइड में जो ये तुम्हें कांटे जैसे दिख रहे हैं, इनको डेंड्रेन, डेन डेंड्राइट्स, डी डेंड्राइट्स कहा जाता है। डेंड्राइट्स बोल दो आप सीधे, डेंड्राइट्स, बहुत ही आसान है। Branches arising from the cyton are called as dendrites. इसके अलावा बच्चों ये जो डेंड्राइट्स है आगे कंटिन्यू हो रहा है, तुम्हें दिख रहा है ये पीला वाला पार्ट यहाँ का और ये ऐसा ऐसा निकल रहा है, उसको एक्सॉन बोला जाता है। प्लीज ये जो ऊपर मोटे मोटे ग्रीन कलर के जो है उनको, ये जो ग्रेइश ग्रीन कलर के जिसमें ग्रीन कलर का सेंटर है और ये है, उसको एक्सॉन मत बोलना। उसके अंदर से जो एक लाइन गया है, पाइप जैसा गया है, उसको एक्सॉन बोला जाता है। एक्सॉन जो होता है वो सराउंडेड होता है by a protective fatty white substance जिसको माइलिन सीथ बोला जाता है। तो ये जो मोटे मोटे हैं जिसके अंदर ग्रीन है, इसको माइलिन सीथ कहते हैं। तो ये आपका न्यूरॉन का स्ट्रक्चर हो गया। अब जो न्यूरॉन जहां पे एंड होता है उसको बोला जाता है एक्सॉन टर्मिनल। तो ये एक न्यूरॉन है, यहां पे एक्सॉन आया और वो एंड हो गया, तो इसको बोलेंगे axon terminal. Ends of the axon are called as axon terminal. काफी आसान है। अभी हम समझते हैं कि किस तरीके से ये न्यूरॉन फंक्शन करता है। तो मान लेते हैं कि मैं अपना माउस लेके बैठा हूं और मुझे अब माउस पे क्लिक करना है, मुझे कुछ दिखा सामने और मुझे करना है क्लिक। तो होगा क्या पता है तुम्हें? सबसे पहले the information from the environment, जो मैंने आंखों से देखा और ये मेरा माउस है, मुझे पता है कि ये बटन दबाना है, वो पिकअप किया जाएगा by specialised cells, specialised tips of dendrites. Dendrites तुम्हें याद है वो कांटे जैसा जो पार्ट था, तो ये जो कांटे जैसा पार्ट था ये उस इंफॉर्मेशन को मेरे उंगली में से ले लेगा। It sets off a chemical reaction. वहां पे कुछ केमिकल चेंजेस होंगे, केमिकल रिएक्शन होगा, producing an electrical impulse which travels from the dendrites to the cell body through the axon to its end. मतलब सिंपली यहां से जो केमिकल चेंज हुआ है आगे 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 के ट्रैवल करके यहां तक आ जाएगा। क्या तुमने देखा? रेड कलर का देख सकते हो तुम, यहां से जो यहां पे केमिकल चेंज है वो आगे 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 के ट्रैवल करके यहां तक चला गया। अब यहां पे ये बीच में जहां पहुंचा वहां पे एक छोटा सा गैप है दो न्यूरॉन्स के बीच में। This chemical go across the small gap called as synapse. इसको साइनैप्स कहा जाता है। ये टू टू ट्वेंटी नैनोमीटर का हो सकता है बिटवीन टू न्यूरॉन्स। तो दो न्यूरॉन्स के बीच का जो गैप होता है जहां पे एक, अ, सिग्नल को, इलेक्ट्रोकेमिकल सिग्नल को ट्रैवल करना पड़ता है, उसको हम क्या कहते हैं? साइनैप्स कहते हैं। अब बच्चों यहां पे क्या होगा, जो दूसरा डेंड्राइट्स है, ठीक है, डेंड्राइट्स है जो दूसरे इसका, वो उसको पिकअप कर लेगा and start a similar electrical impulse in the dendrites of next neuron. यहां पे नेक्स्ट न्यूरॉन में स्टार्ट होगा और उसको डिलीवर किया जाएगा मसल्स तक। अच्छे से समझाता हूं मैं तुम्हें, ठीक है, मसल या ग्लैंड तक डिलीवर किया जाएगा जो भी आगे एक्शन लेने वाला है। तो देखो मान लेते हैं कि ये केमिकल्स यहां पर रिलीज हो चुके हैं, तो अब क्या होगा, chemicals are released in the muscle from the nerve ending. Nerve ending से ये केमिकल्स यहां पर रिलीज हो गए। Muscle cell possesses a special kind of protein, यहां पे एक स्पेशल काइंड ऑफ प्रोटीन होता है। They bring about the change in the shape and shortens the muscle. वो मसल को बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट करेगा, पीछे की तरफ खींचेगा और फाइनली ये क्लिक हो जाएगा। Muscle shortens and the click happens. बहुत ही आसान था, एकदम इजी। अब बच्चों हमें पढ़ना है नर्व के टाइप्स कि नर्व के कौन से कौन से टाइप होते हैं। तो सबसे पहले समझो कि जो आपके ऑर्गन्स है, ठीक है, nerve which connect the impulse from the sense organ, sense organ से, ठीक है, टू द ब्रेन, ब्रेन तक या फिर स्पाइनल कॉर्ड तक, या कॉल्ड एज एफेरेंट नर्व्स। मतलब एक ऐसा नर्व जो आपके सेंसरी ऑर्गन, जो भी आपके सेंसरी ऑर्गन्स है, आंख, नाक, कान, ठीक है, तो जीभ, स्किन, वहां से लेकर के ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड तक सिग्नल्स को लेके जा रहा है, उसको हम बोलते हैं एफेरेंट नर्व्स। प्यारे बच्चों, अब साथ ही साथ जो ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड से वापस लेकर के आ रहे हैं सिग्नल्स को, nerve which conduct impulses from the brain and spinal cord to the effector organs. Effector organs मतलब जो भी एक्शन लेने वाला है उसको कहा जाता है इफरेंट नर्व। अब सुनो मेरी बात, afferent nerve is made up of sensory neurons. Afferent nerve जो होता है, जो लेके जाता है ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड तक, वो सेंसरी न्यूरॉन से बना होता है, लेकिन जो इफरेंट नर्व होता है वो बना होता है मोटर न्यूरॉन से। आगे की बात सुनना, sensory neurons conduct the impulses from the sense organ. Sensory नाम से समझ में आ रहा है कि सेंस ऑर्गन जो भी मैंने तुम्हें पांच बताए थे वहां से स्पाइनल कॉर्ड या ब्रेन तक लेके जाएगा। अब यहां पे ब्रेन के अंदर भी सिग्नल्स को ट्रैवल करना है, इंपल्सेस को ट्रैवल करना है। The integrative decision making function of the neuron system performed by association neuron. ये कौन कहता है? एसोसिएशन न्यूरॉन्स। और साथ ही साथ motor neurons conduct the impulses from the spinal cord and brain to the effector organs like muscle. तो मोटर न्यूरॉन जो होते हैं वो क्या करते हैं, कैरी करते हैं वापस इफेक्टर मसल तक। Is it clear? Moving further बच्चों, कुछ क्वेश्चंस है। A gap in the myelin sheath between the adjacent Schwann cell is called as, क्या कहा जाता है उसको, आपको नीचे आंसर करके बताना है। दूसरा क्वेश्चन है nerve is a tissue, a cell, a organ and organ system, ये भी आपको कमेंट करके बताना है नीचे। इसके अलावा afferent nerve is made up of dash neurons, आपको इसको आंसर बताना है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। और लास्ट क्वेश्चन है efferent nerve is made up of dash neurons. तो यहां पे ये टॉपिक होता है खत्म। अब हम अगले टॉपिक पे चलेंगे, central nervous system. Central nervous system के बारे में हमने पढ़ा था, सीएनएस नाम पढ़ा था खाली, अभी डिटेल में पढ़ते हैं। सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है आपका वो बहुत ही डेलिकेट स्ट्रक्चर होता है और ये दो चीजों से बना होता है। I know कि आपको पता है ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। आगे बढ़ते हैं, ब्रेन जो है आपका उसको पहले समझते हैं, फिर स्पाइनल कॉर्ड को समझेंगे। तो brain is protected by a bony structure called as skull. आपका जो ब्रेन है वो काफी सॉफ्ट होता है, तो ये आपके खोपड़ी के अंदर होता है जिसको आप क्रैनियम या फिर स्कल कहते हो। इसी तरीके से जो अपना स्पाइनल कॉर्ड है, जो ब्रेन है ना, वो स्पाइनल कॉर्ड में कंटिन्यू होता है। तो spinal cord is protected by vertebral column, या फिर आप इसको बैकबोन भी बुलाते हैं। बच्चों, हमारा जो ब्रेन है वो काफी सॉफ्ट है, बाहर में चीजें बहुत हार्ड है, तो उसके बीच में कुछ तो होना चाहिए जो उसको प्रोटेक्ट करेगा, तो वो है मेनिंजेस, प्रोटेक्टिव मेम्ब्रेन। ये क्या है? एक प्रकार का प्रोटेक्टिव मेम्ब्रेन है। मेम्ब्रेन मतलब जैसे कि आपकी स्किन एक मेम्ब्रेन है, उसी तरीके से protective membrane called as meninges are present between the soft CNS, central nervous system, and the bones. इसी तरीके से बच्चों कुछ कुछ कैविटीज होते हैं। कैविटीज मतलब छोटे छोटे से होल्स हो सकते हैं, छोटे छोटे गैप हो सकते हैं। तो cavities present in the various part of the brain, brain के अंदर के जो कैविटीज होते हैं उनको वेंट्रिकल्स कहा जाता है। और इसी तरीके से अगर स्पाइनल कॉर्ड के अंदर कैविटी है तो उसको सेंट्रल कैनाल कहा जाएगा। मेनिंजेस, आपका स्पाइनल कॉर्ड, वेंट्रिकल्स या फिर जो भी चीजें हमने पढ़ा है, उसके बाद ventricles, central canal and the space between the meninges, ventricles, central canal and the space between the meninges are filled with cerebrospinal fluid, CSF. अब ये जो CSF है ये शुगर रिच है, तो ये क्या करता है, ब्रेन को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ मैकेनिकल शॉक से भी प्रिवेंट करता है। अगर ये वीडियो आप यहां तक देख रहे हो तो इसको लिख लो, नरिशमेंट प्रोवाइड करता है ब्रेन को और मैकेनिकल शॉक से भी प्रोटेक्ट करता है। वेंट्रिकल्स ब्रेन के अंदर की cavity, central canal spinal cord के अंदर की कैविटी, और मेनिंजेस एक मेम्ब्रेन है जो बोन और सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बीच में प्रेजेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फंक्शंस ऑफ सीएसएफ मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। अब the brain of an adult, अगर एक जवान इंसान की बात करें तो उसका जो ब्रेन होगा वो 1300 से लेके 1400 किलो नहीं जनाब ग्राम्स का हो सकता है, और अप्रोक्सीमेटली उसके अंदर 100 बिलियन न्यूरॉन्स होंगे। न्यूरॉन्स क्या था? सेल्स जो ब्रेन के अंदर होते हैं और स्पाइन, और जो बेसिकली हमारे न्यूरॉन जो होते हैं वो कनेक्ट करते हैं एक दूसरे से, सिग्नल ट्रांसमिट करते हैं। मूविंग फर्दर प्यारे बच्चों, फंक्शंस ऑफ लेफ्ट ब्रेन, मतलब हमारा जो ब्रेन होता है वो दो पार्ट में है, लेफ्ट वाला इस तरफ और राइट वाला इस तरफ। तो लेफ्ट ब्रेन जो है वो एनालिटिकल थिंकिंग करता है, लॉजिकल थिंकिंग करता है, लैंग्वेज और मैथमेटिक्स से रिलेटेड चीजें करता है। राइट ब्रेन जो है वो होलिस्टिक थिंकिंग करता है, इंस्टीट्यूशन, मतलब बोलता है ना कल्पना करना, क्रिएटिविटी, आर्ट एंड म्यूजिक से कंसर्न है, मतलब क्रिएटिव है थोड़ा सा। प्यारे बच्चों, left hemisphere of the brain has 160 million more neurons than the right hemisphere. Left ये है, राइट ये है और बीच में एक डिवीजन है छोटा सा, और वो बीच में कनेक्टेड है एक दूसरे से। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेन अच्छे से समझते हैं। ब्रेन का जो ये पार्ट है जो कि काफी बड़ा है, जिसको बड़ा दिमाग भी कहते हैं, उसको सेरेब्रम कहा जाता है। सिमिलरली प्यारे बच्चों, ये जो पार्ट आपको दिख रहा है इसको सेरेबेलम कहते हैं। यहां पे होता है आपका मेडुला ऑब्लंगाटा और ये कंटिन्यू होता है स्पाइनल कॉर्ड में। फिलहाल हमारे लिए इतना ही जरूरी है तो हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं। एक काम करते हैं, स्पाइनल कॉर्ड को हम समझते हैं। हमने ब्रेन समझ लिया, अब स्पाइनल कॉर्ड। तो spinal cord is a part of CNS, central nervous system का एक पार्ट है। सीएनएस क्या था? Central nervous system, and it is held with the vertebral column. ये किसमें है? वर्टेब्रल कॉलम या फिर बैकबोन के अंदर प्रोटेक्टेड है। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। मूविंग फर्दर बच्चों, कुछ क्वेश्चंस है। Hind most part of the brain, इसको क्या कहा जाता है? Cerebrum, cerebellum, medulla oblongata, spinal cord. इसका आंसर आपको आपके टेक्स्ट बुक में मिल जाएगा। अरे थोड़ी मेहनत कर ले भाई। Moving further, which of the following is called as large brain? ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, आपको कमेंट्स में आंसर बताना है। अब एक एक करके सभी चीजों को समझते हैं। सेरेब्रम, ब्रेन के डिफरेंट पार्ट का अलग अलग फंक्शन है। सेरेब्रम के अगर फंक्शन की बात करो तो control the voluntary action. Voluntary action मतलब वो एक्शन जो हमारे विल के कंट्रोल में है, जैसे कि वॉक करना, ठीक है, जैसे कि कंसंट्रेट करना, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, जैसे कि मेमोरी, किसी चीज को याद करना, ये हमारे कंट्रोल में होता है। इंटेलिजेंस, ये हमारे कंट्रोल में है कि हम कितने इंटेलिजेंट होंगे। हम धीरे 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 प्रैक्टिस करके अपने इंटेलिजेंस को बढ़ा सकते हैं। ऐसा मत सोचना नहीं नहीं मेरे कंट्रोल में कहाँ है, मैं तो बहुत भोंदू, मैं तो डब्बू। प्रैक्टिस कर भाई, प्रैक्टिस कर बहन, खुश। चलो आगे बढ़ते हैं। सेरेबेलम, सेरेबेलम क्या है? सेरेबेलम का फंक्शन यह है coordination of voluntary movement. Voluntary movements मतलब जो भी तुम्हारे कंट्रोल में है उसके बीच में कोऑर्डिनेशन लाना। कोऑर्डिनेशन ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, अगर आपको नहीं पता है तो link is in the description, सारे चैप्टर्स के प्लीज पढ़ लेना लाइफ प्रोसेस का पहले वाला लेक्चर। प्यारे बच्चों, मेंटेनिंग द बॉडी बैलेंस। इसके अलावा अब बात करते हैं मेडुला ऑब्लोंगाटा। ओब्लोंगाटा स्पेलिंग बहुत सिंपल है, medulla O B L O N G long ata A T A. Moving further, medulla oblongata के जो फंक्शन है वो है control the involuntary activities like heart beat. Involuntary activities को कंट्रोल करता है, साथ ही साथ control of involuntary activity like blood circulation का भी कंट्रोल करता है भाई साहब। और ये control of like breathing, breathing जो है ना तुम्हारा सांस, मतलब इनवॉलेंट्री एक्शंस को ये कंट्रोल करने वाला मेडुला ऑब्लोंगाटा है। कभी कभी कफ आपको आ जाता है, खांसी, क्या आप उसको कंट्रोल कर पाते हो? नहीं नहीं मैं नहीं खांसूंगा, मैं नहीं खांसूंगा, आया तुमने खांस दिया, समझ लो, कंट्रोल करोगे तो दम फूलने लगेगा, ठीक है। तो इसको भी कंट्रोल करता है मेडुला ऑब्लोंगाटा। या फिर स्नीजिंग की अगर मैं बात करूं तो उसको भी कंट्रोल करता है। स्पाइनल कॉर्ड की बात करते हैं। स्पाइनल कॉर्ड का फंक्शन है कोऑर्डिनेशन ऑफ रिफ्लेक्स एक्शन। भैया ये रिफ्लेक्स एक्शन क्या है? देखो जैसे इसके आगे कुछ गर्म लाया गया, इसको एक हथौड़े से मारा गया तो इसने तुरंत रिस्पॉन्ड किया उसको। मैं समझाता हूं तुम्हें। Conduction of impulses from skin to brain and from brain to muscle glands. जो स्पाइनल कॉर्ड होता है ना, ये तो तुमने पढ़ लिया, स्किन से ब्रेन तक इंपल्सेस लेके जाएगा, ब्रेन से वापस मसल ग्लैंड्स तक लेकर के आएगा। वो क्या करता है ना, spinal cord is like a bridge. अब देखो मान लो कि दुनिया भर के सारे इंफॉर्मेशन अगर इकट्ठे हमारे ब्रेन के पास चले गए, हमारा ब्रेन तो टेंशन में आ जाएगा। इसीलिए वो बीच का हो जाता है, बीच वाला इंसान हो जाता है जो ना ज्यादा से ज्यादा लोड अपने ऊपर ले लेता है कि ब्रेन के ऊपर थोड़ा कम लोड जाए। बहुत ही आसान था। लेट्स मूव फर्दर। कुछ क्वेश्चन है, which of the following is our function of cerebellum, आपको इसका आंसर नीचे कमेंट्स में बताना है। अगला क्वेश्चन है, which part of the brain controls the sneezing, इसका भी आंसर आपको कमेंट्स में बताना है। Coordination of reflex action is the function of, आपको इसका आंसर भी कमेंट्स में बताना है। अब हम बात करने वाले हैं पेरी पेरी नर्वस, नहीं नहीं पेरीपेरल नर्वस सिस्टम के बारे में, जिसको पीएनएस कहा जाता है। पेरीपेरल नर्वस सिस्टम जो है वो कंट्रोल करता है आपके वॉलेंट्री एक्शन, जैसे कि रनिंग, क्लैपिंग। बहुत ही सिंपल है। Peripheral nervous system arises from the brain called as uh, nerves arising from the brain are called as cranial nerves. तो इसके अंदर क्राइनल नर्व्स होता है, ठीक है, और नर्व्स जो अराइज हो रहे हैं ब्रेन से, ब्रेन से ये निकल रहे हैं नर्व्स, इनको हम क्या बोलते हैं, क्राइनल नर्व्स बोलते हैं। Nerves arising from the spinal cord is called as spinal nerves. तो जो आपके स्पाइन मतलब स्पाइनल कॉर्ड से निकलते हैं उनको स्पाइनल नर्व बोला जाता है। Cranial nerves plus spinal nerves is called as PNS. Peripheral nervous system में दो चीजें होती है, क्रैनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व। मैं क्राइनल क्राइनल बोल रहा हूँ, क्राइनल ये भी चलेगा, क्रैनियल जो भी बोलना तुम बोल सकते हो, बट तुम्हें समझ आ गया, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 है पीएनएस कंट्रोल्स। आपको इसमें से आंसर बताना है कि क्या है इसमें का आंसर इन द कमेंट्स। पहले बच्चों, cranial nerves plus spinal nerves are CNS, PNS, ANS, none. आपको इसका भी आंसर कमेंट्स में बताना है। अब हम चलते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की तरफ, ANS। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम कंट्रोल करता है इनवॉलेंट्री एक्शन जैसे कि ब्रीथिंग, सर्कुलेशन एक्सेट्रा। ये आपको ऑलरेडी पता है, मैं आपको बता चुका हूं। एएनएस कंट्रोल आपको नीचे कमेंट्स में बताना है। और अब हमारा आज का आखिरी टॉपिक जिसका नाम है रिफ्लेक्स एक्शन, इसके बारे में बात करेंगे। रिफ्लेक्स एक्शन, ठीक है। अब देखो इस वाले इमेज से रिफ्लेक्स एक्शन को समझते हैं और यहां पे मैंने कुछ नंबर दिया और मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, ठीक है। सारा चीज आपको ऑलरेडी आता है, देखते हैं। क्वेश्चन से पहले रिफ्लेक्स एक्शन का डेफिनेशन देखते हैं। An immediate and involuntary response, involuntary मतलब जो आपके कंट्रोल में नहीं है, इमीडिएट मतलब तुरंत, ठीक है। An immediate and involuntary response given by stimulus from the environment is called as reflex action. मतलब अगर कोई स्टिमुलस, जैसे मान लेते हैं कि एक मच्छर आता है और मुझे काट लेता है, ठीक है। अब मच्छर जब काटेगा मेरा हाथ जगह ठप करके मच्छर को मार देगा, या फिर मान लो कि गलती से मैं कुछ पका रहा हूं और मेरा हाथ जल जाता है, मैं फट से अपना हाथ हटा लूंगा। तो ये होता कैसे है? जो इमीडिएट रिस्पॉन्स देते हैं हम किसी भी स्टिमुलस के प्रति जो भी एनवायरनमेंट से आया है, उसको हम रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं। अच्छे से समझते हैं। क्वेश्चन है कि what is happening in figure 1 and 2, मतलब 1 एंड 2 इन द सेंस कि नंबर 1 और 2 में क्या हो रहा है। तुम बोलोगे भैया हमारा उंगली जल रहा है और हम हाथ को हटा रहे हैं। टेक्निकली समझते हैं। आंसर है कि तुमने हॉट ऑब्जेक्ट को छुआ और pain receptors in the skin ने, तो तुम्हारे स्किन के अंदर जो भी रिसेप्टर्स हैं उसने उस पर रिस्पॉन्ड किया। समझ में आया? अब तुमने जो ये हाथ को हटा दिया ये इतना आसानी से नहीं होगा, इसके पीछे की पूरी की पूरी ये साइंस है, उसको समझते हैं। Question number B, which nerve carried the impulse to the point mark 3? 2 से लेकर के जो हमने 3 को मार्क किया है, जो पॉइंट यहां पे 3 तक है मान लो, ठीक है, ये जो 3 वाला पॉइंट है ये ऐसा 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 ऐसा, वो कौन सा नर्व है जो कैरी कर रहा है? और साथ ही साथ एक क्वेश्चन है, in which direction is the conduction, conducting the impulse, impulse कहां जा रहा है? तो इसका जवाब है एफेरेंट नर्व। हमने सीखा था ना कि बॉडी से जो भी सेंसरी ऑर्गन, सेंसरी पार्ट से एफेरेंट नर्व लेके जाता है इंफॉर्मेशन ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड तक, और एफेरेंट नर्व के अंदर सेंसरी न्यूरॉन्स होते हैं। एफेरेंट एक नर्व है, उसके अंदर सेंसरी न्यूरॉन्स होते हैं। समझ में आया? अच्छे से समझना, इन सब चीजों को लिख लेना, कंफ्यूज मत होना। कौन से डायरेक्शन में लेके जाएगा? हैंड से स्पाइनल कॉर्ड की तरफ। मैंने तुम्हें यह भी कहा था कि स्पाइनल कॉर्ड बीच में होता है, जो सारे के सारे लोड ब्रेन पे नहीं गिरने देता। आगे बढ़ते हैं।
Which is the nerve shown by figure 4? ये 4 से क्या दिखाया गया है भाई? इसके अंदर जो नर्व दिखाया गया है बीच में, ठीक है, इसको बोला जाता है रिले न्यूरॉन। क्या बोला जाता है? सेल बॉडी ऑफ इंटर न्यूरॉन, मतलब दो चीजों के बीच का कंट्रोल, uh, एक गैप है, उसके, उसको, uh, दो चीजों के बीच में एक छोटा सा न्यूरॉन है जिसको बोला जाता है रिले न्यूरॉन। और अगला जो सवाल है, which is the organ marked by 5, ये जो पांचवा है ये कौन सा ऑर्गन है? तो इसका जवाब है स्पाइनल कॉर्ड है। बहुत आसान। अब देखो अगला है, at 6 which nerve is conducting the response stimulus. कौन सा नर्व रिस्पॉन्स स्टिमुलस लेके जाएगा? यहाँ पे नर्व पूछा गया है, न्यूरॉन नहीं पूछा गया है। तो जो नर्व है वो है इफेरेंट, क्या बोलते हैं, एफेरेंट नहीं, इफेरेंट न्यूरॉन, ठीक है। और उसके अंदर जो, अ, यहाँ पे नर्व पूछा ना, तो न्यूरॉन लिख देना, यहाँ पे नर्व लिख देना। और इसके अंदर जो है उसका आंसर क्या है, इफेरेंट न्यूरॉन। एक क्या था, एक सेकंड हम देख लेते हैं यहीं पे। आ, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, टा, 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 बहुत पीछे आ गए, बहुत ज्यादा पीछे आ गए। ये यो, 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 ये रहा, देखो यहाँ पे था, हमने पढ़ा था, ठीक है, टाइप्स ऑफ न्यूरॉन में देखा था। ये होता है एफेरेंट जो लेके जाता है, और जो लेकर के आता है उसको बोलते हैं इफेरेंट नर्व। एफेरेंट नर्व जो होता है वो सेंसरी न्यूरॉन से बना होता है, इफेरेंट जो होता है वो मोटर न्यूरॉन से बना होता है। तो मैं जो मिस कर रहा था वो था मोटर न्यूरॉन, ठीक है। तो इफेरेंट नर्व है और मोटर न्यूरॉन होगा। इसको सही कर लेते हैं, टा, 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 आगे हम लोग यहाँ पे, तो एक्सॉन ऑफ इफेरेंट न्यूरॉन ये भी सही है, लेकिन यहाँ पे जो, अ, न्यूरॉन नहीं होगा, यहाँ पे होगा नर्व, और यहाँ पे न्यूरॉन कौन सा हो जाएगा, अगर न्यूरॉन पूछेंगे तो मोटर न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन, सही हो गया, परफेक्ट, ठीक है। तो axon, axon of efferent nerve जिसके अंदर मोटर न्यूरॉन होता है, ज्यादा accurate. At 7 where has the impulse reached, और उसका इफेक्ट क्या होगा सातवें में, ये जो सातवां जो पॉइंट है यहां पे कहां पे पहुंचा है आपका, क्या जो इंपल्स है और उसका इफेक्ट क्या होगा, तो इंपल्स जो है मसल तक पहुंचा, मसल क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा और हाथ को ऐसे पीछे ले लिया जाएगा। बहुत सिंपल। चलिए यहां तक अगर सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो गई हैं तो यहां पे हमने खत्म कर दिया आज का लेक्चर नंबर 4। एक और लेक्चर आएगा 5, जो कि आई थिंक सो आपका, अ, मंडे या ट्यूसडे को आ जाएगा और ये पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर करना कि और भी लोग इससे सीख सके। एंड हाँ, thank you so much for watching this video. इस वीडियो में मैंने अपने पर्सनल मेंटरशिप के बारे में शेयर किया था, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो प्लीज ज्वाइन कर लेना। साथ ही साथ मैं अनअकैडमी पे काफी सारे लेक्चर्स लेता हूँ, तो अगर आप उनमें भी आकर के सीखना चाहते हो तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, लिंक टुवर्ड्स माई प्रोफाइल और माई अपकमिंग क्लासेस, तो आप आकर के वहां पे मुझसे सीख सकते हैं। जो कोड आपको यूज करना है वो भी डिस्क्रिप्शन में रहेगा। Thank you so much, happy learning.